दोस्तों, अगर आप भी अपने पैरों में पायल पहनती हैं तो ये खबर जानकर आप अपने पैरों की पायल को बाहर फेंक देंगे। ऐसी पायल पैरों में कभी ना पहने। जानिए इसके नुकसान और फायदे। दोस्तों, भारतीय महिलाओं का पहनावा दुनिया में सबसे अलग माना जाता है। भारत की महिलाओं की वेशभूषा और श्रृंगार वेस्टर्न कल्चर से बिल्कुल अलग है। वास्तुशास्त्र के हिसाब से महिलाओं के पैरों में पायल पहनने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार तो होता ही है, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल नकारात्मक ऊर्जा को भगाने की जगह बढ़ा भी देता है। ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि पैरों में गलत पायल पहनना आपको बर्बादी की ओर ले जा सकता है। जानिए पैरों में पायल पहनने के नुकसान और फायदे। दोस्तों, नंबर वन, शास्त्रों के अनुसार किसी भी शादीशुदा महिला को अपने पैर की पायल कभी किसी गैर महिला को नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो आपके पति की निशानी है और अगर आप ऐसा करते हैं तो इसका गलत असर आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों, नंबर टू, ऐसा माना जाता है कि जिस पायल के घुंघरू की आवाज उस महिला के चलने पर अगर ना निकले तो अशुभ माना जाता है, अर्थात टूटी हुई पायल या घुंघरू टूटे फूटे हो तो ऐसी पायल आपको बदल देनी चाहिए, क्योंकि जिस पायल के अंदर से अगर ध्वनि ना निकले तो अच्छा नहीं माना जाता, यानी घुंघरू के टूट जाने पर या पायल टूटी होने पर नकारात्मक ऊर्जा बढ़ाने का काम करती है। इसीलिए या तो आप पायल को ठीक कराएं या उसे बाहर कर दें, क्योंकि घुंघरू की झनकार से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और दैवीय शक्तियां सक्रिय हो जाती हैं। दोस्तों, नंबर थ्री, ऐसी पायल से रहें सावधान। अगर आपको कहीं भी पायल पड़ा हुआ मिलता है तो घर की ओर बिल्कुल भी ना लाएं, क्योंकि ये टोने टोटके से किया हुआ होता है। अगर आप गलती से भी बाहर की पड़ी पायल को घर लेकर आते हैं तो आपके घर में कुछ भी हो सकता है। नकारात्मक ऊर्जा का साया भी आपके घर में अपना स्थान बना सकता है, इसीलिए हो जाएं सतर्क। दोस्तों, अब बात करते हैं पैरों में पायल पहनने से क्या फायदे मिलते हैं। दोस्तों, नंबर वन, पैरों में पायल पहनने से महिलाओं की खूबसूरती में चार चांद लग जाते हैं। सोलह श्रृंगार में शामिल पायल की मधुर आवाज पुरुषों को अपनी ओर आकर्षित करने का एक अचूक नुस्खा है। दोस्तों, नंबर टू, पुरुष हो जाते हैं सतर्क।
महिलाओं के पैरों में पायल पहनने की ये परंपरा सदियों से चली आ रही है। कहा जाता है कि पायल की आवाजों से घर के पुरुषों को पहले ही पता चल जाता है कि घर की कोई महिला उसकी तरफ आ रही है और वो उनके आने से पहले ही सतर्क हो जाते हैं। दोस्तों नंबर थ्री, हड्डियां होती हैं मजबूत। पायल महिलाओं को कई तरह के स्वास्थ्य लाभ भी देती है, लेकिन ये स्वास्थ्य के फायदे तभी मिलते हैं जब पायल चांदी की हो। आपको बता दें, जब पायल पैरों के संपर्क में आती है तो पायल के धातु के तत्व त्वचा से रगड़कर शरीर के अंदर प्रवेश कर जाते हैं और हड्डियों को सोने चांदी जैसी मजबूती मिलती है। दोस्तों नंबर फोर, चांदी की तासीर ठंडी होती है, इसीलिए आयुर्वेद के मुताबिक पैरों में चांदी पहनी जाती है। पैरों से पैदा हुई ठंडी ऊर्जा सिर में चली जाती है, जिससे पूरे शरीर का तापमान संतुलित रहता है। दोस्तों नंबर फाइव, नकारात्मकता होती है दूर। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार पैरों में पायल पहनना बहुत ही शुभ माना जाता है, जबकि वास्तुशास्त्र के अनुसार पायल की आवाजों से घर की नकारात्मक शक्तियां कम हो जाती हैं और देवी शक्तियां सक्रिय हो जाती हैं। इसीलिए घर की नकारात्मकता को दूर भगाने के लिए पैरों में पायल जरूर पहने। दोस्तों नंबर सिक्स, पैरों में पायल ना सिर्फ शादीशुदा महिला बल्कि कुंवारी लड़कियां भी सदियों से अपने पैरों में पायल पहनती आ रही हैं और पायल पहनने की ये परंपरा आज भी निभाई जाती है। दोस्तों जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।